बहन बेटी मायके क्यों आती हैं? दिल छू लेने वाली कहानी। पिताजी जोर से चिल्लाते हैं। प्रिंस दौड़ कर आता है, पूछता है, क्या बात है पिताजी? पिताजी, तुझे पता नहीं है आज तेरी बहन रश्मि आ रही है। वह इस बार हम सभी के साथ अपना जन्मदिन मनाएगी। अब जल्दी से जा और अपनी बहन को लेके आ। हाँ और सुन, तू अपनी नई गाड़ी लेके जा जो तूने कल खरीदी है, उसे अच्छा लगेगा। प्रिंस, लेकिन मेरी गाड़ी तो मेरा दोस्त ले गया है सुबह ही, और आपकी गाड़ी भी ड्राइवर ये कह के ले गया कि गाड़ी की ब्रेक चेक करवानी है। पिताजी, ठीक है, तो तू स्टेशन तो जा, किसी की गाड़ी या किराए की करके, उसे बहुत खुशी मिलेगी। प्रिंस, अरे वह बच्ची है क्या जो आ नहीं सकेगी? आ जाएगी, आप चिंता क्यों करते हो, कोई टैक्सी या ऑटो लेकर। पिताजी, तुझे शर्म नहीं आती ऐसा बोलते हुए? घर में गाड़ियां होते हुए भी घर की बेटी किसी टैक्सी या ऑटो से आएगी। प्रिंस, ठीक है, आप जाओ, मुझे बहुत काम है, मैं नहीं जा सकता। पिताजी, तुझे अपनी बहन की थोड़ी भी फिक्र नहीं? शादी हो गई तो क्या बहन पराई हो गई? क्या उसे हम सबका प्यार पाने का हक नहीं? तेरा जितना अधिकार है इस घर में, उतना ही तेरी बहन का भी है। कोई भी बेटी या बहन मायके छोड़ने के बाद वह पराई नहीं होती। प्रिंस, मगर मेरे लिए वह पराई हो चुकी है और इस घर पे सिर्फ मेरा अधिकार है। अचानक पिताजी का हाथ उठ जाता है प्रिंस पर और तभी माँ भी आ जाती है। आप कुछ शर्म तो कीजिए, ऐसे जवान बेटे पर हाथ बिल्कुल नहीं उठाते। पिताजी, तुमने सुना नहीं इसने क्या कहा? अपनी बहन को पराया कहता है। ये वही बहन है जो इससे एक पल भी जुदा नहीं होती थी, हर पल इसका ख्याल रखती थी, पॉकेट मनी से भी बचाकर इसके लिए कुछ ना कुछ खरीद देती थी। विदाई के वक्त भी हमसे ज्यादा अपने भाई के गले लगकर रोई थी और ये आज उसी बहन को पराया कहता है। प्रिंस मुस्कुरा के, बुआ का भी तो आज ही जन्मदिन है पापा, कई बार इस घर में आई है मगर हर बार ऑटो से आई है। आप कभी भी अपनी गाड़ी लेकर उन्हें लेने नहीं गए। माना वह आज तंगी में है मगर कल वह भी बहुत अमीर थी। आपको, मुझको, इस घर को उन्होंने दिल खोलकर सहायता और सहयोग किया है। बुआ भी इसी घर से विदा हुई थी। फिर रश्मि दीदी और बुआ में फर्क कैसा? रश्मि मेरी बहन है तो बुआ भी तो आपकी बहन है। पापा, आप मेरे मार्गदर्शक हो, आप मेरे हीरो हो, मगर बस इसी बात से मैं हर पल अकेले में रोता हूँ कि तभी बाहर गाड़ी रुकने की आवाज आती है। तब तक पापा प्रिंस की बातों से पश्चाताप की आग में जलकर रोने लगे और इधर प्रिंस भी फूट फूट कर रोए जा रहा था कि रश्मि दौड़ कर आके पापा मम्मी के गले मिलती है, लेकिन उनकी हालत देखकर पूछती है कि क्या हुआ पापा? पापा, तेरा भाई आज मेरा भी पापा बन गया है। रश्मि, ए पागल, नई गाड़ी ना बहुत ही अच्छी है, मैंने ड्राइवर को पीछे बिठाकर खुद चला के आई हूँ और कलर भी मेरी पसंद का है। Prince, happy birthday to you दीदी, वह गाड़ी आपकी है और हमारी तरफ से आपको बर्थडे गिफ्ट। बहन सुनते ही खुशी से उछल पड़ती है कि तभी बुआ भी अंदर आती है। बुआ, क्या भैया आप भी ना, ना फोन ना कोई खबर, अचानक भेज दी गाड़ी आपने, भाग कर आई हूँ खुशी से, ऐसा लगा पापा आज भी जिंदा हैं। इधर पिताजी अपनी पलकों से आंसू लिए प्रिंस की ओर देखते हैं और प्रिंस पापा को चुप रहने का इशारा करता है। इधर बुआ कहती जाती है कि मैं कितनी भाग्यशाली हूँ जो मुझे बाप जैसा भैया मिला, ईश्वर करे मुझे हर जन्म में आप ही भैया मिले। पापा मम्मी को पता चल गया था कि ये सब प्रिंस की करतूत है, मगर आज फिर एक बार रिश्तों को मजबूती से जुड़ते देखकर वे अंदर से खुशी से टूटकर रोने लगे। उन्हें अब पूरा यकीन था कि मेरे जाने के बाद मेरा प्रिंस रिश्तों को सदा हिफाजत से रखेगा। बेटी और बहन एक दो अनमोल शब्द हैं जिनकी उम्र बहुत कम होती है, क्योंकि शादी के बाद एक बेटी और बहन किसी की पत्नी तो किसी की भाभी और किसी की बहू बनकर रह जाती है। शायद लड़कियां इसीलिए मायके आती होंगी कि उन्हें फिर से बेटी और बहन शब्द सुनने को बहुत मन करता होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।